Hi everyone, very very good morning. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज 30 अगस्त 2023 और आज UP DELED online form को लेकर एक अपडेट निकल के आ रही है। स्क्रीन पे आप सब लोग देख सकते हैं कि सत्तासी हज़ार एक सौ बहत्तर फार्म जो हैं निरस्त होंगे। तो किनका किनका फार्म रिजेक्ट होगा, वीडियो पूरी ज़रूर देख लेना। तो टीचिंग एग्जाम की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी कभी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। कुछ भी डाउट्स हैं तो आप लोग मुझे इंस्टा पे या तो कमेंट में आप लोग जो है अपना मैसेज कर सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे स्क्रीन पे देखेंगे आज की अपडेट है तीस अगस्त की कि डीएलएड में तिरालीस हज़ार पाँच सौ छियासी I D पर ट्रिपल रजिस्ट्रेशन सत्तासी हज़ार एक सौ बहत्तर निरस्त होंगे रजिस्ट्रेशन, बहुत ज़्यादा मात्रा में रिजेक्ट होंगे फॉर्म। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन यानी कि डीएलएड 2023 में प्रवेश लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया में नया खेल सामने आया है। एक आईडी पर कई रजिस्ट्रेशन किए जा रहे हैं। अब तक जो है चार लाख से अधिक रजिस्ट्रेशन हुए हैं, जिसमें से तैंतालीस हज़ार पाँच सौ छियासी ऐसे हैं जिनकी आईडी पर तीन तीन रजिस्ट्रेशन हुए हैं। तो एक आईडी पर एक ही मान्य है, आप सभी को पता है। तो इस कारण एक आईडी पर हुए दूसरे व तीसरे रजिस्ट्रेशन क्या होंगे, निरस्त हो जाएंगे। अगर आप लोग भी एक आईडी से तीन तीन रजिस्ट्रेशन किए हैं तो पहला वाला आपका मान्य रहेगा, दूसरा तीसरा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। एक आईडी से एक ही रजिस्ट्रेशन मान्य होगा। नीचे आप लोग देख सकते हैं कि तिहरे रजिस्ट्रेशन में पहले वाले तैंतालीस हज़ार पाँच सौ छियासी मान्य होंगे, शेष सत्तासी हज़ार एक सौ बहत्तर निरस्त कर दिए जाएंगे। ऐसे में एक आईडी पर दूसरा या उससे ज़्यादा रजिस्ट्रेशन करने वाले अभ्यर्थियों के पास अभी भी नया रजिस्ट्रेशन कर प्रवेश प्रक्रिया में सम्मिलित होने का अवसर है। डीएलएड में प्रवेश के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने की जो है अंतिम तिथि इकतीस अगस्त है। पिछले पाँच वर्षों से सीटें भर नहीं पा रही थी, ऐसे में निजी संस्थानों को अभ्यर्थी मिलना चुनौती बन गया था। इस बार रजिस्ट्रेशन अधिक अधिक जो है हुए हैं। उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने जो है बताया कि प्रवेश छात्र छात्राओं को लेना है, इसलिए उन्हें अपनी आईडी पर आवेदन करना चाहिए। लेकिन अपने संस्थान को जो है सीटें भरने के प्रयास में कुछ निजी संस्थान अधिक आवेदन कराने में शामिल हैं। सचिव ने बताया कि कुछ निजी संस्थानों ने जो है शिकायत भी की है कि वेबसाइट नहीं चलने से आवेदन नहीं हो रहे हैं। इस पर उन्होंने जो है प्रश्न किया कि वह शिकायत तो अभ्यर्थी की ओर से आनी चाहिए, संस्थान क्यों कर रहे हैं। इस पर गोल मोल जवाब देकर फ़ोन करने वालों ने किराना जो है कर लिया है। उधर साइबर कैफ़े वाले तो एक आईडी पर 10 से भी ज़्यादा आवेदन किए हैं। उन्होंने कहा है कि एक आईडी पर एक से अधिक आवेदन करने वालों के पास अभी भी समय है, वह अभी भी जो है गलती सुधार कर एक आईडी पर ही एक आवेदन कर सकते हैं, अन्यथा काउंसलिंग के पहले स्टेट मेरिट तय करते समय उनके रजिस्ट्रेशन निरस्त कर दिए जाएंगे। तो इसमें तो कॉलेज वाले ज़्यादा खेल कर रहे थे क्योंकि उनको पैसा कमाना है, एडमिशन ज़्यादा लेना है, ठीक है, मौका उनको मिला है। तो अगर आपका भी एक ही आईडी से कहीं रजिस्ट्रेशन हुआ है तो आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा फॉर्म, दूसरा और तीसरा एक तो वैलिड रहेगा, डोंट वरी, आप लोग परेशान मत हो, ठीक है। तो इसमें से छात्र तो बहुत ही कम होंगे, ज़्यादातर कॉलेज वाले ही इसमें कर रहे थे ये सब चीज़ें। तो डीएलएड से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग डाउट्स अपना जो है कंफर्म कर सकते हैं। बाकी डीएलएड की ऑनलाइन जो काउंसलिंग है 15 सितंबर से स्टार्ट हो रही है और 12 सितंबर को स्टेट रैंक दे दी जाएगी। रैंक के हिसाब से आपकी काउंसलिंग होगी, ओके ना। तो फॉर्म जो भी बच्चे अभी नहीं भरे हैं तो भर दीजिए, कल तक रजिस्ट्रेशन आपका होगा, रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। 2 तारीख तक आप लोग फीस कटवा सकते हैं एंड 5 तारीख तक अपना जो है फाइनल प्रिंट भी ले सकते हैं। Thank you so much. कुछ भी डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग डाउट क्लियर कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि जो भी टीचिंग एग्जाम की अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। Thank you so much, thanks for watching.